Hello my beautiful friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ये चार और पाँच नंबर साइज के Ladoo Gopal ji की बहुत ही प्यारी सी दो कलर की winter ड्रेस लेके आई हूँ। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने बेबी वूल यूज की है और ग्यारह नंबर का जो है मैंने क्रोशिया हुक यूज किया है। ये ड्रेस जो है आप हर साइज के कान्हा जी के लिए बहुत आसानी से बना सकते हैं। वीडियो में मैंने आपको बताया है कि अगर छोटे साइज के बनाना है तो कितनी आपको इसकी रोज बनानी है और अगर बड़े साइज के कान्हा जी के लिए बनाना है तो किस तरह से बनाना है। बड़े साइज के कान्हा जी के लिए बनाने के लिए जो है हमने घेरा प्लेन बनाना है। पहले जिस तरह से हम प्लेन घेरा बनाते हैं, सिंपल डबल क्रोशिया का घेरा बनाते हैं, उस तरह से घेरा बना के फिर ये जो मैंने येलो कलर से सेकंड रो स्टार्ट की थी वो रो से स्टार्ट करके जो है इस तरह से आपको ये पूरा बनाना है। ये सेकंड रो से लेकर लास्ट तक जो व्हाइट कलर से मैंने बनाया है वहां तक जो है हर साइज के कान्हा जी के लिए सेम ही रहेगा। सेम ही स्टिचेस लेने हैं, सेम ही चेन लेनी है, सेम सब कुछ रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने डबल क्रोशिया स्टिच यूज किया है, सिंगल क्रोशिया स्टिच यूज किया है और double triple crochet stitch use किया है। बहुत इजी है ये ड्रेस बनाना, देखने में ये जितनी प्यारी लग रही है इस ड्रेस को बनाना उतना ही इजी है। तो चलिए जल्दी से जो है कान्हा जी की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इंस्टा पे मुझे फॉलो करें, मेरा फेसबुक पेज लाइक करें। इन सभी का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए जल्दी से जो है कान्हा जी की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने इस ड्रेस की चोली बना ली है, इसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से ये चोली बना लें। नेक्स्ट जो है हम इसका घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। स्लीव्स के नीचे से जो है हमने इसका घेरा बनाना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये सेम ही स्टिच पे जो है हमारे दो डबल क्रोशिया आएंगे। नेक्स्ट स्टिच पे दो डबल क्रोशिया, ये एक हो गया, सेम इसी जगह पे एक और बना लेंगे, दो डबल क्रोशिया। फिर नेक्स्ट स्टिच पे दो डबल क्रोशिया। चोली के लास्ट में मेरे पास 24 स्टिचेस थे, तो 24 स्टिचेस पे जो है मैं डबल क्रोशिया बना लूंगी, दो दो डबल क्रोशिया बना लूंगी। हर स्टिच पे जो है हमको दो दो डबल क्रोशिया बनाना है। ये सेम ही स्टिच पे जो है दूसरा डबल क्रोशिया, हर स्टिच पे जो है दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने ये जो स्टार्टिंग में तीन चेन ली थी, इसकी थर्ड चेन पे जो है हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब देखिए नेक्स्ट हम क्या करेंगे, एक चेन लेनी है और सेम इसी जगह पे जो है हमने डबल क्रोशिया बना देना है।
जहाँ पे हमने ये एक चेन ली वहीं पे जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। फिर एक दो, दो स्टिच जो है स्किप करेंगे। यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया बनाया तो ये और ये, ये दो स्टिच जो है स्किप करेंगे और थर्ड स्टिच पे जो है हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन डबल क्रोशिया, फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने तीन डबल क्रोशिया बनाना है। सेम ही स्टिच पे जो है हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बना लेना है। ये इस तरह से, ये देखिए। अब फिर से एक दो, दो स्टिच स्किप करेंगे और थर्ड वाले में जो है हमने डबल क्रोशिया बनाना है। फिर दो स्टिच स्किप करेंगे और थर्ड में जो है तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। एक बार जो है हम तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक बार जो है हमने एक ही डबल क्रोशिया बनाना है। अब दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे। एक, दो डबल क्रोशिया और तीन डबल क्रोशिया। ये इस तरह से एक बार हमने डबल क्रोशिया बनाया, अकेला एक ही डबल क्रोशिया बनाया। फिर नेक्स्ट जो है हमने दो स्टिच स्किप करके फिर तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाया। फिर दो स्टिच स्किप करके एक डबल क्रोशिया बनाया। फिर दो स्टिच स्किप करके तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाया। अब दो स्टिच स्किप करेंगे और थर्ड में जो है हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर दो स्टिच स्किप करेंगे और उससे नेक्स्ट में जो है तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको स्टार्टिंग में जो हमने एक चेन ली थी उस पे हमने जो है इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है इस तरह से। अब जो है हम यहाँ पे फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट डबल क्रोशिया से अपना वर्क करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमने एक चेन लेनी है और ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया है ये वाला, इस पे हमने जो है फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से आगे से जो है क्रोशिया को लेके आएंगे, धागे को लेके आएंगे और फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम इस पे आएंगे, जो हमने ये तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाए थे, तो इस पे हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया करना है। तो देखिए किस तरह से हमने करना है। ये हमने तीन डबल क्रोशिया इस तरफ बनाए हैं, तीन इस तरफ बनाए हैं और बीच में दो चेन ली है। तो इस तरफ जो तीन डबल क्रोशिया है उससे हमने फर्स्ट वाले को स्किप कर देना है, इस पे हमने वर्क नहीं करना है, दो डबल क्रोशिया पे अपना वर्क करना है। तो इन दो डबल क्रोशिया पे हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये इस तरह से पीछे से जो है क्रोशिया हुक को लेके आएंगे, ये इस तरह से। ये बैक पोस्ट डबल क्रोशिया किस तरह से बनाना है, आगे से क्रोशिया हुक को नहीं लेके जाना है, पीछे से जो है इस तरह से बैक साइड से जो है क्रोशिया हुक को लेके आएंगे इस तरह से।
और धागे को लेंगे और तीन, तीन का दो, दो का एक, ये बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। अब नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेंगे। जब हम आगे से crochet हुक को लेके आएंगे तो इसको हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बोलेंगे और अगर पीछे से लेके आएंगे तो बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। अब ये दो की चेन स्पेस है, इसमें हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बना लेना है। ये दो डबल क्रोशिया हो गया। अब एक बार और बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया, फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हम तीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक दो और ये तीन, तीन डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे एक दो तीन डबल क्रोशिया हैं। अब इसका लास्ट वाला डबल क्रोशिया जो है हम स्किप कर देंगे और दो पे जो है हमने यहाँ पे बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। ये पीछे से crochet हुक को लेके आएंगे और डबल क्रोशिया बना देंगे। नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेंगे, ये इस तरह से। अब ये जो हमारा एक डबल क्रोशिया है, सिंपल हमने एक सिंगल डबल क्रोशिया बनाया था, इस पे हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। अब इस तरह से पीछे से crochet हुक नहीं लेके आएंगे, आगे से जो है क्रोशिया हुक में से धागे को लेके आएंगे और डबल क्रोशिया बना देंगे। तो ये इस तरह से एक कली आएगी, ये देखिए। अब नेक्स्ट कली पे आते हैं, इस पे भी तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया है। तो तीन डबल क्रोशिया में से फर्स्ट वाला डबल क्रोशिया ये वाला हमने स्किप कर देना है। सेकंड पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेंगे और जो बीच में दो की चेन स्पेस है उस पे हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। एक दो और ये तीन डबल क्रोशिया हो गया। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और सेम इसी जगह पे जो है हमने तीन डबल क्रोशिया बनाना है। एक दो और तीन, तीन डबल क्रोशिया। अब ये देखिए तीन डबल क्रोशिया इस तरफ है, तब इस पे जो है हमने लास्ट वाला स्किप कर देना है और दो पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। ये एक बार हो गया। नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेते हैं, ये इस तरह से। अब नेक्स्ट ये देखिए हमारा डबल क्रोशिया आया, तो इस पे हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। जो हमने डबल क्रोशिया सिंपल सिंगल एक ही बनाया था, ये देखिए जो बीच में हमने एक एक डबल क्रोशिया बनाया था उस पे हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। और ये जो हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाए थे, इस पे हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है, ये इस तरह से। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। राउंड कंप्लीट करने के बाद इसको हमने स्टार्टिंग में जो एक चेन ली थी उस पे हमने इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब फिर से एक चेन लेंगे और ये जो हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया था इसके ऊपर हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेना है। जो हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया था उसके ऊपर हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ही बनाना है इस तरह से। अब देखिए कली पे आते हैं हम, ये इस, ये इस तरह से जो लीफ बनी है इस पे ये देखिए, तो इसमें अब एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्टिचेस हैं, तो इसमें फर्स्ट वाले स्टिच को हमने स्किप कर देना है। हर रो में जो है हमने फर्स्ट और लास्ट वाला स्टिच जो है स्किप करना है और बाकी में हमने अपना वर्क कर लेना है। तो फर्स्ट वाले स्टिच को हम स्किप कर देते हैं और सेकंड से अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। ये चार स्टिचेस पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेना है। ये दो हो गया। नेक्स्ट पे भी हम जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेते हैं। उससे नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो तीन हो गए और ये चार, चार बार जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लिया। पहले हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया, फिर चार बार जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया। ये जो बीच में दो की चेन स्पेस है यहाँ पे हमने सेम वैसे ही करना है, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया। ये दो डबल क्रोशिया हो गए, तीन डबल क्रोशिया। अब दो चेन लेंगे और फिर से जो है हमने तीन डबल क्रोशिया बनाना है। ये एक डबल क्रोशिया, फिर दो डबल क्रोशिया और तीन डबल क्रोशिया। अब देखिए क्या करेंगे, ये एक दो तीन चार पांच, पांच स्टिचेस हैं, तो लास्ट वाले स्टिच को हमने स्किप करना है और बाकी के चार स्टिचेस पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। सेम जैसे हमने पहले राउंड में किया था वैसे ही करना है। बैक पोस्ट जो है डबल क्रोशिया बनाना है और बीच में जो चेन स्पेस है उस पे हमने जो है तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। ये दो हो गए। अब नेक्स्ट पे भी जो है हम बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेते हैं, उससे नेक्स्ट पे भी जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया इस तरह से। ये देखिए इस तरह से जो है ये कली आएगी। ये देखिए नेक्स्ट क्या करेंगे, ये जो हमारा फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया था इस पे हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ही बना लेना है। अब नेक्स्ट वाली कली पे आएंगे, इस पे भी सेम वैसे ही करना है। फर्स्ट स्टिच जो है स्किप करके चार पे जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये चार स्टिचेस पे जो है आप बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लें। ये एक, दो, तीन और चार, चार बार जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया। अब बीच में जो है दो की चेन स्पेस आ गई है, तो इस चेन स्पेस में जो है हमने तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशिया। फिर एक, दो, दो चेन लेंगे, फिर सेम इसी जगह पे जो है तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशिया। अब ये जो पांच स्टिचेस हैं इसमें लास्ट वाले स्टिच को हमने स्किप कर देना है और चार पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। हर कली में ऐसे ही करना है आपने। जो फर्स्ट वाला होगा और लास्ट वाला स्टिच होगा उसको हम स्किप कर देंगे और बाकी जो स्टिचेस होंगे उस पे हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेना है और फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया के ऊपर जो है हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ही बनाना है, उसमें हमने कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। इस तरह से ये देखिए दूसरी कली भी कंप्लीट होगी। अब नेक्स्ट जो है फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया है, तो इस पे भी हमने फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेना है। ये देखिए इस तरह से ये आएगा, इस तरह से जो है ये कली बनकर आएगी। ये देखिए, तो इसी तरह से आपने जो है बाकी के राउंड भी कंप्लीट कर लेने हैं। फर्स्ट और लास्ट ये दो स्टिचेस जो है स्किप करने हैं और बीच के स्टिचेस पे जो है बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है। और ये जो दो की चेन स्पेस है उसमें भी ऐसे ही करना है, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से जो है आप ये वाला राउंड, इससे नेक्स्ट वाला राउंड भी कंप्लीट कर लें, दो राउंड कंप्लीट कर लें। नेक्स्ट राउंड में भी जो है ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात स्टिचेस हैं, तो ये फर्स्ट वाला हम स्किप कर देंगे और छह पे जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बना लेना है। फिर दो चेन, सॉरी तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाना है। फिर इस तरफ भी जो है छह बार जो है हमने बैक पोस्ट डबल क्रोशिया बनाना है और लास्ट वाला स्किप कर देना है और फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया पे फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया ही बनाना है। तो इसी तरह से जो है आप ये दो राउंड कंप्लीट कर लें। ये देखिए मैंने टोटल जो है इसके पांच राउंड ये बना लिए हैं, पांच राउंड कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप ये सबसे छोटे साइज के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो इसके आपने सिर्फ दो ही राउंड बनाने हैं और दो और तीन नंबर के लिए आपने इसके चार राउंड बनाने हैं। और अगर आप इससे बड़े साइज के कान्हा जी के लिए ये ड्रेस बनाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, जैसे सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो दो जो है ये डबल क्रोशिया बनाए थे, तो इस तरह से प्लेन रोज इसकी बना लेनी है, प्लेन घेरा पहले बना लेना है, फिर उसके बाद जो है ये एक, दो, तीन, चार राउंड ये लास्ट के बनाने हैं। पहले आप थोड़ा सा प्लेन घेरा बना लें, उसके बाद ये चार राउंड बनाएं। तो देखिए अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, ये देखिए जो ये हमारे पास कलियां आई हैं इसमें से कोई भी एक आप कली लेंगे और एक, दो, तीन कली के जो फर्स्ट के तीन स्टिचेस हैं उसको स्किप कर देना है। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ स्टिचेस हैं ये टोटल। तो आपने एक, दो, तीन, तीन स्टिचेस स्किप कर देने हैं और यहाँ फोर्थ स्टिचेस से जो है धागा आपने ज्वाइन कर लेना है। दूसरा धागा जो है इसमें हम ज्वाइन करेंगे।
ये इस तरह से स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ पे एक चेन लेंगे और नेक्स्ट वाले स्टिच पे जो है हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर नेक्स्ट स्टिच पे सिंगल क्रोशिया, हर स्टिच पे जो है एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। नेक्स्ट स्टिच पे एक सिंगल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट स्टिच पे एक सिंगल क्रोशिया, हर स्टिच पे जो है एक एक सिंगल क्रोशिया बना लें। फर्स्ट के तीन स्टिच जो है स्किप करने के बाद हर स्टिच पे एक एक सिंगल क्रोशिया बना लें। अब ये दो की जो चेन स्पेस है इसमें हमने दो बार सिंगल क्रोशिया बनाना है, फिर दो चेन लेनी है और फिर से दो सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये एक बार हो गया, एक बार और बना लेते हैं दो सिंगल क्रोशिया। अब यहाँ पे भी देखिए लास्ट के तीन स्टिचेस जो हैं हमने स्किप कर देने हैं और बाकी पे जो है हमने एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेना है। फर्स्ट के तीन स्टिचेस और लास्ट के तीन स्टिचेस जो हैं स्किप करने हैं और बाकी पे जो है एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है और चेन स्पेस में जो है दो सिंगल क्रोशिया, दो चेन, दो सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये एक दो तीन, ये तीन लास्ट के जो है हम स्किप कर देंगे। तो ये इस तरह से, ये देखिए अब यहाँ पे एक दो तीन चार पांच, पांच चेन लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट वाली इस कली में आएंगे। अब इसमें भी एक दो तीन स्टिचेस स्किप करेंगे और फोर्थ में जो है हमने इसको सिंगल क्रोशिया करना है। ये इस तरह से, तो ये इस तरह से जो है दो कली के बीच में एक लूप आएगा। अब हर स्टिच पे जो है एक एक सिंगल क्रोशिया कर ले यहाँ तक। ये देखिए यहाँ तक जो है मैंने एक एक सिंगल क्रोशिया कर लिया। अब दो की जो चेन स्पेस है उसमें हमने दो सिंगल क्रोशिया, दो चेन, फिर दो सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये एक और ये दो। अब इस तरफ भी जो है आप एक एक सिंगल क्रोशिया कर लें और लास्ट के तीन स्टिचेस जो है स्किप कर देने हैं। लास्ट के तीन स्टिचेस पे वर्क नहीं करना है और बाकी सभी स्टिचेस पे जो है वर्क कर लेना है, एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये एक दो तीन, यहाँ पे एक बार बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से, तो ये इस तरह से आएगा। अब फिर से एक दो तीन चार पांच, पांच चेन लेंगे। अब एक दो तीन, तीन स्टिचेस स्किप कर देंगे इस कली में और फोर्थ स्टिचेस पे जो है हमने सिंगल क्रोशिया करना है। हर स्टिच पे जो है अब एक एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। यहाँ तक एक एक सिंगल क्रोशिया करना है। फिर यहाँ पे चेन स्पेस में जो है दो सिंगल क्रोशिया, दो चेन, दो सिंगल क्रोशिया और इस तरफ भी जो है सिंगल क्रोशिया कर लेना है और लास्ट के तीन स्टिचेस स्किप कर देने हैं। फिर पांच चेन लेकर फिर से सेम वैसे ही सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से।
तो इसी तरह से जो है आप ये राउंड भी कंप्लीट कर लें। ये देखिए यहाँ तक जो है मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन लेंगे और यहाँ स्टार्टिंग में जो हमने एक चेन ली थी जहां से हमने स्टार्ट किया था वहां पे इसको हमने जो है स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है, ये इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे जो ये हमने दो, अ, सिंगल क्रोशिया, दो चेन, दो सिंगल क्रोशिया बनाया था, यहाँ टॉप तक, यहाँ तक इसके, अ, ऊपर बिल्कुल टॉप तक जो है हमने सबसे पहले single crochet, sorry slip stitch कर लेना है। स्लिप स्टिच करते हुए हमने यहाँ तक आना है, बिल्कुल ऊपर टॉप तक जो है हर स्टिच पे जो है हम एक एक जो है इस तरह से स्लिप स्टिच कर लेंगे और बिल्कुल टॉप तक आना है ये इस तरह से। यहाँ पे भी स्लिप स्टिच कर लेंगे। अब लास्ट में यहाँ जो दो की चेन स्पेस ली थी उसमें भी हमने स्लिप स्टिच कर लेना है। अब यहाँ पे हमने एक चेन लेनी है और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाना है ये इस तरह से। अब देखिए हमने जो वर्क करना है वो यहाँ पे करना है। जो ये हमने लूप लिया था, लूप हमने बनाया था, पांच की चेन लेकर लूप बनाया था, इसमें हमने वर्क करना है। तो किस तरह से करेंगे, ये देखिए crochet हुक पर एक बार धागा लेना है, दो बार धागा लेना है, तीन बार धागा लेना है, तीन बार जो है हमने धागा लेना है और यहाँ पे इस तरह से धागे को लाकर फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर धागा लेकर दो निकालेंगे, फिर धागा लेकर दो निकालेंगे और फिर धागा लेकर दो निकालेंगे। फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेनी है और इसी में ये देखिए ये जो स्टिच बना हुआ है इसी पे जो है हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। फिर से एक बार धागा लेंगे, दो बार धागा लेंगे, तीन बार धागा लेंगे। crochet हुक पे जो हमने तीन बार धागा लपेटना है, एक बार, दो बार, तीन बार। अब इस लूप में आएंगे, इस तरह से crochet हुक से धागे को लेके आएंगे, फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे और फिर दो निकालेंगे, फिर एक, दो, तीन, तीन चेन लेकर जो है हमने सिंगल क्रोशिया कर देना है। फिर से एक, दो, तीन, तीन बार धागा लपेटेंगे और फिर इस तरह से फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे, फिर दो निकालेंगे और एक, दो, तीन, तीन स्टिच सॉरी तीन चेन लेकर जो है सिंगल क्रोशिया कर देना है इसी स्टिच के ऊपर। ये इस तरह से आएगा। तो इसी तरह से जो है इसको आठ बार आप ये बना लें, जैसे हमने ये बनाए थे उसी तरह आठ बार ये बना लें। ये देखिए आठ बार जो है ये मैंने इस तरह से बना लिया है। अब ये नेक्स्ट वाली कली पे आएंगे, इसके टॉप पे जो हमने ये दो चेन ली थी, दो सिंगल क्रोशिया, दो चेन, दो सिंगल क्रोशिया, उसके बिल्कुल टॉप पे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन कर लेना है। तो ये इस तरह से आएगा, ये देखिए। अब फिर से सेम नेक्स्ट वाले लूप में वैसे ही बनाना है। crochet हुक पे एक बार धागा लेंगे, दो बार, तीन बार, तीन बार धागा लपेटना है और इस तरह से इस लूप के अंदर से crochet हुक में से धागे को लेके आएंगे, फिर फर्स्ट के दो निकालेंगे, फिर धागा लेकर दो निकालेंगे, फिर धागा लेकर दो निकालेंगे और फिर लास्ट के दो निकालेंगे इस तरह से। फिर एक, दो, तीन, तीन जो है चेन लेंगे और इसी स्टिच के ऊपर जो है सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक दो तीन, तीन बार धागा लपेट लिया और फिर से धागे को लेके आएंगे, फिर फर्स्ट के दो, फिर धागा लेकर फर्स्ट के दो, फिर धागा लेकर फर्स्ट के दो निकालेंगे और अब ये दो बचते हैं इनको भी हम निकाल लेंगे। फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और इसी पे जो है सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो यहाँ पर भी आठ बार ही जो है ये बना लें, हर लूप में जो है आठ आठ बार आपने इस तरह से बनाना है, तो आठ बार जो है इस तरह से बना लें। ये देखिए आठ बार जो है मैंने इस तरह से ये ट्रिपल डबल क्रोशिया बना लिया है। अब इसको नेक्स्ट वाली कली के बिल्कुल ऊपर यहाँ टॉप पर जो है इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर से जो है नेक्स्ट वाले लूप पे जो है हमने यहाँ पे ट्रिपल डबल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन, तीन बार धागा घुमाना है और इस तरह से जो है जिस तरह से हम डबल क्रोशिया बनाते हैं वैसे ही बनाना है। फर्स्ट के दो दो निकालते जाना है ये इस तरह से और लास्ट के दो को भी निकाल लेना है। फिर एक दो तीन चेन लेकर इसी स्टिच पे जो है सिंगल क्रोशिया कर देना है। तो इसी तरह से जो है हर लूप में जो है ये आठ आठ बार जो है ट्रिपल डबल क्रोशिया बनाना है और कली के यहाँ टॉप पे जो है इसको सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन कर देना है। तो इसी तरह से जो है आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लें। देखिए मैंने लास्ट तक जो है ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ स्टार्टिंग में जो हमने एक चेन ली थी जहां से हमने स्टार्ट किया था वहां पे इसको स्लिप स्टिच के साथ ज्वाइन कर देना है। अब एक चेन लेंगे और यहाँ पे धागे को जो है हम अपने कट कर लेंगे। धागे को जो है बैक साइड में सिक्योर कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से जो है कान्हा जी की ये प्यारी सी ड्रेस जो है बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही प्यारी लग रही है और इसको बनाना भी बहुत इजी है। आप भी जरूर एक बार ट्राई करें। वीडियो मेरी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आपको कान्हा जी की ड्रेस की ये वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.